Hello everyone, welcome to my YouTube channel Universe is Unique. आप सभी का मेरे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। आज है Saturday, September 9, 2023। English vocabulary series में word of the day is atrocity. Atrocity, A T R O C I T Y. Atrocity का Meaning होता है अत्याचार। एन एक्सट्रीमली क्रूअल, वायलेंट और शॉकिंग एक्ट, यानी कि बहुत ही क्रूरता से भरा हुआ, अति क्रूरता से भरा हुआ, वायलेंट और शॉकिंग एक्ट, यानी कि जिससे कि शॉक्ड हो जाएं लोग, स्तब्ध रह जाएं कि ये क्या हुआ। तो एक तरीके से बहुत ही क्रूर अत्याचार। The word atrocity describes both the act of cruelty as well as the sense of cruelty. यानी कि atrocity का मतलब ये नहीं है कि आप सिर्फ एक्शन से, अ, atrocity दिखा रहे हैं। इसका मतलब होता है सेंस ऑफ क्रूअल्टी, यानी कि आपकी सेंस भी क्रूल, अ, क्रूअल्टी से भरी हुई है। इसके हिंदी Meaning है अति क्रूर व्यवहार और क्रूरता, यानी कि किसी के साथ भी बहुत ही क्रूरता से व्यवहार किया जाए। मान लीजिए, अ, इसमें हम crime का ही एग्जाम्पल ले सकते हैं कि कोई क्रिमिनल है, उसने किसी, अ, इनोसेंट पर्सन का जो मर्डर किया है वो बहुत ही क्रूरता, क्रूअल्टी के साथ किया गया है। जैसे crime पेट्रोल में दिखाए जाते हैं कि मतलब मार के उसके फेस पे बहुत भारी पत्थर मार दिया, उसका पूरा फेस बिगाड़ दिया। तो इस तरीके से जो है उनको हम कह सकते हैं कि atrocity है, बहुत ही क्रूर व्यवहार है, अत्याचार है। सो ये है atrocity का Meaning. Now we move on to the synonyms and antonyms of atrocity. Synonyms का Meaning होता है similar meaning words. So synonyms of atrocity are inhumanity, evil, outrage, cruelty, crime <clears throat> और brutality. Antonyms of atrocity. अब Antonyms का क्या Meaning होता है? ऑपोजिट words. अब देखिए atrocity का Meaning क्या है? अत्याचार, क्रूअल, क्रूअल्टी करना, बहुत ही दुर्व्यवहार, दुष्ट व्यवहार करना। तो उसका ऑपोजिट क्या होगा? बहुत अच्छा व्यवहार, प्यार से, दया, दयावान, kindness से। So antonyms of atrocity are kindness, goodness, mercy यानी कि दया दिखाना, goodbehaviour अच्छा व्यवहार, कंपैशन और pleasantness. So these are the synonyms and antonyms of atrocity.
Now we will move on to the example sentences so that we can understand this word much better and how to use it in a sentence. Sentence number 1 is the atrocity of the murders stunned the entire city. इस सेंटेंस का मतलब है कि जो मर्डर्स हुए सिटी में वो इतनी क्रूरता के साथ किए गए थे कि पूरी जो सिटी थी, एंटायर सिटी, सिटी वो स्टन्ड रह गई थी। पूरा शहर एक तरीके से शॉक्ड, स्तब्ध रह गया था कि ये क्या हुआ है। इतना क्रूरता के साथ जो सिटी में मर्डर्स हुए थे वो किए गए थे। Second sentence is the atrocity committed against innocent civilians during the war shocked the entire world. यानी कि ज-, अ, जब वार चल रही थी, जब लड़ाई युद्ध चल रहा था, तो जो इनोसेंट सिविलियंस हैं, जो कि, अ, एक तरीके से जिन्होंने कोई crime ही नहीं किया था, वो मासूम, अ, जो इनोसेंट थे, उन लोगों को के साथ भी इतना ज़्यादा दुर्व्यवहार किया गया था। The atrocity committed against innocent civilians during the war, यानी कि जब वार चल रही थी, जो इनोसेंट थे, जिन्होंने कुछ किया ही नहीं था गलत, उनके प्रति भी जो atrocity दिखाई गई थी, इतना अच्छा अत्याचार कमिट किया गया था उनके अगेंस्ट भी, उसको देख के एंटायर वर्ल्ड, पूरा संसार शॉक्ड था। जब लड़ाई में, जब होती है ना दो देशों के बीच में वार होती है, तो इनोसेंट लोगों को भी उस वार का सामना करना पड़ता है, चाहे उन्होंने कुछ किया हो या ना किया हो। इसलिए, uh, the atrocity committed against innocent civilians during the war shocked the entire world. तो एंटायर वर्ल्ड, पूरा संसार जो था वो बहुत शॉक्ड था जिस तरीके का अत्याचार इनोसेंट सिविलियंस के साथ किया गया था during the war. So this is the whole description of English vocabulary word atrocity, which means an extremely cruel, violent or shocking act. These are the synonyms and antonyms and these are the example sentences. Daily English vocabulary सीखने के लिए मेरे YouTube channel universe is unique को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस भी मिलती रहें। मैं डेली एक वीडियो अपलोड करती हूँ related to English vocabulary so that you can learn every single day one new vocabulary.
If you watch my videos regularly, you will definitely see, uh, a change in your vocabulary words, whether you are using it for writing or speaking skills, your vocabulary will get enhanced by watching my videos daily. So keep watching my videos. Thank you. Thank you so much for watching.